हेलो स्टुदेंट्स वेलकम तो माई चैनल एजोफीड फॉर आल तो आज की इस लेक्षे में देखेंगे क्वेश्चन नमबर 13 और प्रॉब्लेम सेट 5 और हमारा चाफ्टर चल रहा है कोडिनेट जोमेट्री तुछ लिए स्टार्ट करते हैं है सो कुशन नमबर 13 इस फाइंड लेंग्ट ओप मेडियन और ट्रेंगल वोज वर्टैसेस आर ए-1,1,1,5-3,3,5 तो यह वेश्चन है तो इस में हमें एक ट्रेंगल दिया है ट्रेंगल में तीन वर्टैसेस हमें पता है उन वर्टैसेस में से जो निकलने वाला मेडियन है तीनों मेडियन ठीक है तो उनकी हमें लेंग्ध यहां पर निकल लिए है ठीक है क्वेशन समझ माया है ट्रेंगल whose vertices are known A, B and C coordinate of point A is minus 1,1 then B 5 minus 3 and C 3,5 okay तो यह रही है आपकी ट्राइग्रम जो यहाँ पर मेडियन हम प्राव कर लेते हैं तीनों वर्टाइस में से तो इस फिर्स्ट मेडियन इस इस से कंड प्रॉंग सी एंड लास्ट बन प्रॉंग B point ओके तो यहाँ पर हमने तीनों मेडियन ड्रॉंग कर लिए हैं अब इसे हम नाम दे देते हैं जो हमने वर्टेक्स A से निकला इसे हम नाम देंगे D then B से निकला हुआ है उसे हम नाम देंगे E and from वर्टेक्स C इसे हम नाम देंगे F ठीक है सबसे पहले हम question को समझेंगे question में क्या बोला गया है तो हमें length निकलने हैं तो आप length कैसे निकलेंगे तो length निकलने के लिए देखिए आपको इन medians की length चाहिए ठीक है यह जो median है इसके आपको length चाहिए यह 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 तो आपको क्या चाहिए они 성esaii8 ई और d एक के coordinate आपके बास में और आपके बास में D के कोणिने नहीं है तो सबसे पहले आपको D के coordinate find out करना पड़ेंगा ठीक है देन के coordinate उसके बात में app के coordinate ठीक है तो D के कोडिनेट आप किस तरह से find out कर सकते हैं तो इसके लिए हमें एक बात पता है कौनसी यदि हम वर्टेक्स से साइट पे median ड्रॉख करते हैं तो वह साइट क्या होती है बाइसेक होती है ठीक है तो यह जो साइड बीसी यह क्या होगी यहां पर बाइसेक्ट बाइसेक्ट मतलब CD बराबर DB ठीक है मतलब यह दोनों डिस्टेंस क्या हो गया सेम मतलब हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि D is the midpoint of segment BC ठीक है सेम यहाँ पर भी होगा बीए की वज़े से एसी क्या हो गया बाइसेक्ट हो गया ठीक है आलसो हीर चलो question समझ में आ रहा है अभी देखिए इसका आप मतलब इसके आपको coordinates निकलने हैं ठीक है तो point D के coordinates यहाँ पर हम मान लेते हैं X,Y तो सबसे पहले आपकी स्टेप यहाँ पर रहेंगी है तो फाइंड दो कोडिनेट ओफ पॉइंट डी स्टेप नंबर वान है तो फाइंड है दो कोडिनेट है ओफ पॉइंट डी थो है तो यहाँ पर हम उस्ट करेंगे बाइंड पॉइंट फर्मूला हैा सो बाइं है midpoint फर्मूला है विक हुढ मिड़ पॉइंट फेर्मूला क्या था x कोडिनेट इज इव सवेहाल टू x1 plus x2 upon 2 and y coordinate is equal to y1 plus y2 upon 2 ठीक है बहुत सिंपल फर्मूल है जो हमारे पास में x लिखा है यहाँ पर तो यह वाला आपका x कहा रहेंगा पॉइंट का x coordinate ठीक है तो x is equal to अभी आप x1 और x2 कहा से लेंगे ठीक है तो जो पॉइंट B का x coordinate है यहाँ यह संबनाएंगे x1 this is y1 x2 y2 ठीक है यहाँ पर लिखेंगे x1 x1 that is 5 plus x2 x2 is 3 divided by 2 and y is equal to y1 that is minus 3 plus 5 upon 2 so x is equal to 5 plus 3 is 8 divided by 2 y is equal to 5 minus 3 is 2 upon 2 so x coordinate हमें यहाँ पर मिलता है तू फोर्जा एट and y coordinate is 1 कि इसी दरह से हमें तीनों पॉइंट के coordinates हमें निकाल लेने हैं that is d e and यह तो d point के coordinates आ गए है आपके पास में तो अभी हम यहाँ पे a d को distance फर्मॉले से उसके हम link निकाल सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले हम यहाँ पर और point e के coordinates निकाल लेते हैं by using midpoint formula यहाँ तक लिख लिख जिए ओके तो अभी हमें निकाल ला है point e k coordinates ठीक है so by using midpoint formula we have to calculate the coordinate of point e so midpoint formula is x coordinate is equal to x1 plus x2 upon 2 and y coordinate is equal to y1 plus y2 upon 2 तो e point के हमने coordinate यहाँ पर अजुम किया है x, y okay so is the midpoint of segment a c a और c का e जो point है यह क्या है midpoint है ठीक है तो यहाँ पर हम x1, y1 बनाएंगे point a के coordinate को and x2, y2 बन जाएंगा हमारा c के coordinates ठीक है तो अभी आपको यहाँ पर value put up करने है so x coordinate is equal to x1 so x1 is minus 1 plus x2 is 3 upon 2 y coordinate is equal to y1 y1 is 1 plus y2 is 5 upon 2 so x is equal to 3 minus 1 is 2 upon 2 and y is equal to 5 plus 1 is 6 upon 2 so x is equal to 1 and y is equal to 3 ठीक है तो हमें यहाँ पर point e के भी coordinates यहाँ पर मिल चुके है that is 1,3 और लास्ट में हम क्याप्लेट करेंगे point f के coordinates ठीक है ओके नाव स्टेप नमबर 3 to find the coordinate of point f by midpoint formula यहाँ पर midpoint formula क्यों लगा है because point f is a midpoint of segment a p ठीक है तो midpoint formula हमारा पास में आता है x is equal to x1 plus x2 upon 2 and y is equal to y1 plus y2 upon 2. So, x is equal to x1, x1 is minus 1 plus x2, x2 is 5 upon 2 and y coordinate is equal to y1, y1 is 1 plus y2, y2 is minus 3 upon 2. So, x is equal to 5 minus 1 that is 4 divided by 2, y is equal to y1 plus minus minus 3 upon 2. So, is equal to 1 minus 3, 1 minus 3 is minus 2 upon 2. therefore, x is equal to 4 by 2 is 2 and y is equal to 2 upon 2 is 1, minus sign as it is. यहाँ पर हमें point f के भी coordinate मिल चुके हैं ठीक है? यहाँ यहाँ पर हमें length निकलने में आसानी होंगी अब हम यहाँ पर यूज करेंगे distance formula तो सबसे पहले हम यहाँ निकलने में आसानी होंगी अब हम यहाँ पर यूज करेंगे यहाँ पर d e और f के coordinate लिख लेते हैं तो d point के आए था हमारे पास में 4,1 point e के coordinates थे 1,3 एप के coordinates है 2,1 ओके step number 4 to find distance from a to d और यह से हम ऐसा भी लिख सकते है लेंग्ट अब a d ओके तो बाय दिस्तंस फर्मुला distance from a to d is equal to root of x2-x1 whole square plus y2-y1 whole square ओके तो हमें क्या चाहिए a d इतना distance चाहिए तो यहाँ पर हम a d को अलग से निकाल लेते हैं तो इसमें हम x1 y1 x2 y2 अजूम कर लेते हैं अब इसे भी x2 y2 अजूम कर सकते हैं और इसे x1 y1 ठीक है अभी आपको कुछ नहीं करना है सिंपल यहाँ पर पूट करना है x1 y1 x2 y2 की वैल्यू को ठीक है तो is equal to root of x2 x2 is 4 minus x1 x1 is minus 1 so minus minus plus one whole square plus y2 y2 is 1 minus y1 is one whole square so root of four plus one is five five square is 25 plus one minus one is zero zero square is zero so root of 25 is equal to five तो यहाप यमार पास में distance आ गया आए फ्रोम एसे डी तक का फायू यूनिट ओके तो यह हो गया आपका फर्स्ट मेडियन का लेंग्थ ठीक है step number five to find distance from b to e okay so by distance formula distance from b to e is equal to root of x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square ठीक है यहापे हम अलग से मेडियन को ड्रॉब कर लेते हैं यहापे हम अलग से मेडियन को ड्रॉब कर लेते हैं यह बी ए दिस पॉइंट भी दिस इए बी के कोडिनेट से 5,3 एंग पॉइंट एक कोडिनेट से 1,3 इसमें हम पड़ा पड़ा आजम कर लेते हैं x1 y1 x2 y2 को ठीक है तो अभी हमें चाहिए distance from b to e is equal to question mark ठीक है तो is equal to root of x2 x2 is 1 minus x1 x1 is 5 whole square plus y2 y2 is 3 minus y1 यहाप हमें दिया है minus 3 ठीक है तो minus of minus that is plus 3 whole square is equal to root of 1 minus 5 is minus 4 whole square plus 3 plus 3 6 square minus square minus ka square होता है plus so 4 square is 16 plus 6 square is 36 okay so root of यहाप यहाएंगा 52 तो यहाँ गया है distance from b to e unit में अब हमें लास्ट चाहिए लेंग्ट फ्रॉम सी टू एप इस मेड़न के हमें लेंग्ट चाहिए बिल्कुल सेम तरीके से करेंगे चाहिए मैं स्टेप नंबर 6 और के बाद में आपे में लिखेंगे स्टेप नंबर 6 है तो फाइंट इस्टेंस प्रॉम है सी टू एप ओके बाइड इस्टेंस फर्मले से जाएंगे ठीक है यहाँ पर हमें कि आप अलग से निकालना पड़ेंगा कि आप सी के कोडिनेट से आप ही दिए है 3,5 और एप के कोडिनेट से हमर पास में टू कॉमा माइनस वन तो इस एक्सवन तरीज एक्सवन फाइज यवन तो इस एक्सटू माइनस वन इस वाई तो तो हमें चाहिए डिस्टेंस प्रॉम सी तू एप बाइस इंग दिस्टंस फर्मुले से ठीक है बस यहाप यह भी आपको क्या करना है वैलू पूट अब करना है और करना है okay so root of x2 x2 is 2 minus x1 is 3 whole square plus y2 y2 is minus 1 minus y1 is 5 whole square so is equal to root of 2 minus 3 is minus 1 whole square plus minus 1 minus 5 is minus 6 whole square root of minus square is plus so 1 square 1 plus minus square is plus मतलब जो भी आंस रहेंगा वो प्लस में होंगा देन 6 square is 36 so यहाप यमार पास में 36 plus 1 that is 37 unit so distance from b to e is equal to root of 37 और यही था question ठीक है तो इस तरह से आपको solve करना है बहुत ही simple question था देखते हैं next question next lecture में और तब तक के लिए धन्यावाद गुडबाए टेक्यों